Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, I don't know आप में से कितने लोगों को पता है, बट पोलियो एक बहुत ही खतरनाक बीमारी हुआ करती थी पिछले सेंचुरी के फर्स्ट हाफ में अगर आप देखेंगे। लेकिन जैसे ही वैक्सीन आया इसका, उसकी वजह से जो इसका पूरा स्प्रेड है उसको रोकने की कोशिश की गई और भारत में भी आपको पता है कि पोलियो खत्म हो चुका है। कुछ स्ट्रेन वगैरह पाए जाते हैं, वो मैं आपको आगे बताऊंगा वीडियो के अंदर। लेकिन यहां पर अब चिंता की बात यह आई है, जो खबर सामने आ रही है कि लंदन में, न्यूयॉर्क में, जेरूसलम के अंदर जो पोलियो है वो पाया गया है। ये आप देख सकते हो, polio has been detected in New York city waste water official से। तो इसका मतलब क्या हुआ यहां पर, इससे क्या हमें चिंता होनी चाहिए, भारत क्या कर रहा है इसको लेकर, वो सब कुछ हम देखेंगे। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त से जो पूरा UPSC का Batch है उसका प्रिपरेशन आपके लिए कराया जाएगा। इसको ज्वाइन करने के लिए आपको हमारे वेबसाइट और ऐप पर जाना है और जो हमारा मेन मकसद है अफोर्डेबल एजुकेशन का, उसके तहत सिर्फ नाइनटीन थाउजेंड में सोच के देखिए पूरा कोर्स आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। अगर आप कोड इस्तेमाल करते हैं अंकित लाइव, तो यहां पर यह मॉर्निंग Batch होगा, हर रोज सुबह आठ बजे क्लास होगी। लेकिन अगर आपको इवनिंग Batch ज्वाइन करना है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, वो भी आप हमारे वेबसाइट और ऐप पर जा सकते हैं, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर Live Classes, 900 plus hours of live teaching, UPSC से रिलेटेड जो एमसीक्यू हो गया, daily current affairs, test series और साथ ही साथ मेंस exam के लिए आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कराई जाएगी और वन टू वन मेंटरशिप भी कराया जाएगा। इसके साथ मैं आपको बता दूं, अगर आप ज्योग्राफी ऑप्शनल की तैयारी कर रहे हो, इसका भी आज से ही Live Classes स्टार्ट हो रहा है, हमारे वेबसाइट और ऐप पर जाइए and again use the code Ankit live ताकि इस पर भी आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके। I hope कि इसके अलावा जो एमसीक्यूज हैं वो मेरे इंस्टा पेज पर आप लगातार कर रहे होंगे। अभी भी आपने नहीं ज्वाइन किया है तो स्टोरीज में जाया करिए, वहां पर जो एमसीक्यूज हैं वो आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखो, पोलियो एक Deadly Disease है और कितनी मृत्यु होती है, क्या होता है वो तो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन tens of thousands of children every year, मतलब हर साल जो है जिससे पैरालाइज होते थे, कई बच्चों की मृत्यु हो जाती थी, वो पोलियो यहां पर लंदन में, न्यूयॉर्क में, जेरूसलम में यहां पर पिछले कई दशक में पहली बार स्प्रेड हो रहा है, ऐसा बताया जा रहा है। यूएस इरेडिकेटेड, वैसे मैं आपको बता दूं यूएस के अंदर जो पोलियो है 1955 में ही इरेडिकेट कर दिया गया था थ्रू मैसिव इम्यूनाइजेशन ड्राइव। जैसे भारत के अंदर तो लेटेस्ट 2013-14 पर हमने कहा कि ये इरेडिकेट हो गया है, लेकिन यूएस के अंदर तो काफी पहले ही हो गया था और मैसिव ड्राइव चलाया गया था इसके लिए। लेकिन यहां पर फिर से वापस से जो खतरा है, जो डर है, वो वापस बन गया, क्योंकि पिछले कुछ हफ्ते पहले बताया जा रहा है कि एक पर्सन जो है वो पोलियो से पॉजिटिव पाया गया था। ट्वेल्थ ऑफ अगस्त को हेल्थ ऑफिशियल्स ने यहां पर रिपोर्ट किया कि न्यूयॉर्क के सिटी में जो वाटर वाटर वेस्ट सैंपल होता है, सीवेज का जो वाटर होता है, उसकी टेस्टिंग की गई और यहां पर पोलियो वायरस के सैंपल्स पाए गए। और इसकी वजह से इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, तो जो एक प्रश्न खड़ा हो रहा है कि क्या यहाँ पर पोलियो का रिसर्जेंस हो रहा है पूरे दुनिया के अंदर। लंदन में भी यहाँ पर दो के, दो एरियाज में केसेस पाए गए थे और भारत को इसको लेकर क्या चिंता होनी चाहिए। तो चलिए इसके बारे में हम देखें, लेकिन ये जो पोलियो का थोड़ा सा इतिहास है वो भी मैं आपको बता देता हूं। देखो, पोलियो काफी ज्यादा टेरिफाइड करता था पेरेंट्स को, पेरेंट्स को बहुत डर लगता था क्योंकि ज्यादातर जो पोलियो है वो आपका बच्चों को होता था, who were under five, पांच साल के नीचे के बच्चों को होता था। और स्पेशली जो मैं आपको बता रहा था ट्वेंटियथ सेंचुरी, जो पिछला वाला शताब्दी था, उसका फर्स्ट हाफ में यहां पर काफी डर लगता था। लेकिन प्रॉब्लम की बात इसमें यह भी थी कि ये एसिम्टोमेटिक होता है, मतलब कि यहां पर आपको पता भी नहीं चलता, सिम्टम्स भी सामने नहीं आते। कुछ केसेस में सिम्टम्स सामने आते थे, फीवर, वॉमिटिंग, इस तरह के केसेस। और हर 200 में से एक जो बच्चा है वो इरिवर्सिबल पैरालिसिस की तरफ चला जाता था। मतलब अगर 200 लोगों को, 200 बच्चों को इन्फेक्शन हो रहा है, उसमें से एक बच्चा जो है पैरालाइज हो जाता था और जितने भी लोग पैरालाइज होते थे उसमें से 10% की मृत्यु हो जाती थी। तो ये मोर्टेलिटी रेट आई होप कि आप समझ पा रहे होगे। लेकिन इसका प्रॉब्लम ये था कि उस समय तक कोई भी इसका क्योर नहीं था, कोई वैक्सीन फाउंड नहीं की गई थी। फाइनली नाइनटीन फिफ्टीज़ में वैक्सीन आया और ये एक प्रकार से रामबाण की तरह साबित हुआ। मतलब कि इतना ज़्यादा इसका प्रचलन किया गया क्योंकि लोग इतने परेशान हो गए थे पोलियो की वजह से। फाइनली नाइनटीन फिफ्टीज़ में आया और इसकी वजह से इस डिजीज़ को प्रिवेंट करने में आसानी हो गई। आज तो हम शायद उसकी महत्व नहीं समझ पाएंगे, लेकिन उस समय इसने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था इसको इरेडिकेट करने के लिए। वैसे अगर आप देखोगे तो ग्लोबली लगभग हर जगह से ये खत्म हो चुका है। वाइल्ड फॉर्म, मतलब कि जो वायरस फैलता है नेचुरल फॉर्म में, वो लगभग पूरे विश्व से खत्म हो चुका है, except two countries, Afghanistan and Pakistan. जी हाँ, ये अगर आप मैप में देखोगे तो यहाँ पर अफगानिस्तान और पाकिस्तान है। यहाँ को अगर आप छोड़ दो, बाकी पूरे दुनिया से, इनफैक्ट अफ्रीका जैसे देशों से ये खत्म हो चुका है। मैं वाइल्ड फॉर्म की बात कर रहा हूं जो नेचुरल फैलता है। लेकिन एक दूसरा होता है जो वैक्सीन डिराइव्ड वायरस होता है, वो आपका कई कई जगह देखने को मिलता है, अफ्रीका के कई देशों में देखने को मिलता है। वो मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में, ये वैक्सीन डिराइव्ड वायरस क्या होता है। लेकिन आई होप कि आप समझे होंगे कि सिर्फ अफगानिस्तान और पाकिस्तान को छोड़ दीजिए तो पूरे विश्व से ये जा चुका है। वैसे इसी साल बताया गया कि यहाँ पर नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद से पहली बार मालावी, मोजाम्बिक में जो केसेज हैं वो पहली बार डिटेक्ट किए गए थे। लेकिन यहाँ पर ये मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, जो मैं कह रहा हूँ कि वाइल्ड फॉर्म, नेचुरल फॉर्म और जो वैक्सीन से डिराइव्ड वायरस होता है उसमें डिफरेंस क्या है। देखो, अलग अलग स्ट्रेन होते हैं। पोलियो वायरस का दो मेन फॉर्म होता है, आप कह सकते हो। एक तो जो वाइल्ड टाइप, जैसे कि कोविड वाला आप देख लीजिए, कोविड में क्या हुआ था, नेचुरल फैल रहा है ये, तो ये वाइल्ड फॉर्म ऑफ वायरस कहते हैं, एनिमल से ह्यूमंस में आया और इस तरह से ये फैलता रहता है। तो ये तो एक हो गया। लेकिन इसके अलावा कुछ रेयर केसेस होते हैं जिसको हम कहा जाता है वैक्सीन डिराइव्ड पोलियो। अब देखो वैक्सीन से कैसे पोलियो हो जाता है, देखो बहुत ही रेयर होता है, मिलियंस ऑफ वैक्सीन जब लगाए जाते हैं बच्चों को तो उसमें से एक कोई केस आ जाता है। एक्चुअली क्या है कि जो ओपीवी आप अक्सर सुनते आ रहे होंगे बचपन से, ओपीवी oral polio vaccine, इसमें क्या होता है, इस वैक्सीन के अंदर live form of polio virus होता है। पोलियो वायरस का लाइव फॉर्म होता है, लेकिन वीकेंड फॉर्म होता है, बहुत ही कमजोर फॉर्म होता है, वो वो आपका फैलता नहीं है बेसिकली आप कह लो, लेकिन स्टिल क्या है, वो तो लाइव है ना यहाँ पर, ठीक है। और इसकी वजह से क्या होता है कि मान लीजिए किसी भी बच्चे को यहाँ पर ओपीवी लगा है, oral polio vaccine लगा है, तो उसको उसका जो जो वेस्ट होता है, फीसेस होते हैं, ठीक है, जो ह्यूमन वेस्ट होता है, तो यहाँ पर जो फीसेस होते हैं उसके कांटेक्ट में वो बच्चा आ जाता है, पर्सन आ जाता है जिसको वैक्सीन नहीं लगी है, तो उस केस में यहाँ पर जो वायरस है वो फैल सकता है। तो इसीलिए कहा जाता है कि वैक्सीन डिराइव्ड वायरस, मतलब कि जो इस बच्चे को ये वैक्सीन लगा था उसके ह्यूमन वेस्ट के माध्यम से किसी दूसरे पर्सन में ये आपका स्प्रेड हो गया क्योंकि उसने यहाँ पर वैक्सीन नहीं लगाई थी। तो इसी से आप समझ पाओगे कि वैक्सीन लगाना कितना इंपॉर्टेंट है। अगर सभी लोग वैक्सीन पूरी तरह से लग जाए तो ये फिर नहीं फैलेगा। लेकिन क्या है कि New York के अंदर और ये जो केस पाया गया है उसके अंदर बताया जा रहा है कि जिस पर्सन को पैरालिसिस हुआ है उसको वैक्सीन नहीं लगी थी। तो देखिए कितनी चिंता की बात है कि New York में जिस पर्सन को पैरालिसिस हुआ है ये पोलियो की वजह से, उसको वैक्सीन नहीं लगी थी। और वैसा ही जेनेटिकली सिमिलर वायरस जो है जेरूसलम में भी पाया गया, आप कह सकते हैं। तो वैक्सीन डिराइव्ड जो पोलियो होता है दोस्तों वो बहुत कम पाया जाता है कुछ लोकेशंस पर, मतलब जो मैंने यहाँ पर New York, लंदन ये सब बताया, यहाँ पर तो कभी सुनने को भी नहीं मिलता था। ये ज़्यादातर अफ्रीका के देशों में जो वैक्सीन डिराइव्ड पोलियो है, क्योंकि अफ्रीका में क्या होता है, कई लोगों को वैक्सीन लग गया, कुछ लोगों को नहीं लग पाया, तो जिनको वैक्सीन लग गया उनके ह्यूमन वेस्ट के कॉन्टैक्ट में अगर ये बच्चे आए तो उनको वायरस फैल जाता था। नाइजीरिया में जैसे कि 2021 में बताया जा रहा है 415 केसेस, लेकिन ये वाइल्ड फॉर्म नहीं है, ये वैक्सीन डिराइव्ड जो है आपका वायरस होता है। लेकिन इसमें भी मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं कि अब क्या होने लगा है धीरे धीरे कि यहां पर ओपीवी की जगह ओरियल oral polio vaccine जो ड्रॉप लगता है ना, दो बूंद जिंदगी की जिसको हम कहते हैं, तो ओरियल oral polio vaccine की जगह जो है अब यहां पर inactivated form of polio vaccine लगने लगा है, जिसको आईपीवी कहा जाता है। तो इसके अंदर, इस वैक्सीन के अंदर जो वायरस होता है वो डेड फॉर्म में होता है। लेकिन आपको समझने की जरूरत है कि जो oral polio vaccine है वो ज्यादा इफेक्टिव होता है, लेकिन इसकी वजह से प्रॉब्लम क्या है कि कभी-कभी मिलियंस ऑफ किसी एक केसेस में यहां पर जो है वो वायरस आपका किसी दूसरे में ट्रांसफर हो सकता है, तो जिसको वैक्सीन डिराइव्ड वायरस कहा जाता है। तो भारत के अंदर अगर आप देखोगे तो अब हम धीरे धीरे जो इनएक्टिवेटेड polio vaccine है उधर शिफ्ट हो रहे हैं, राइट। ये वाला भी दिया जाता है भारत में और ये वाला दोनों दिया जाने लगा है, ताकि यहाँ पर बच्चे सेफ भी रहें और ये वायरस ज़्यादा तेजी से फैले भी ना। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन यह है कि why it is spreading now, अभी लंदन में, New York में क्यों ये केसेस आए हैं? देखो इसका मेजर कारण यह है वैक्सीन हेजिटेंसी। कोविड के दौरान आपने देखा होगा लोग काफ़ी विरोध कर रहे थे, कई लोग वैक्सीन को नहीं लगवाना चाहते थे, तो उन लोगों ने जिन्होंने यहाँ पर वैक्सीन नहीं लगाया, ठीक है, कोविड का तो वैक्सीन नहीं लगाया, अपने बच्चों में भी वैक्सीन नहीं लगवाने दिया, और इसकी वजह से अब बाकी के भी जो वैक्सीन है उसका भी विरोध कर रहे थे, चाहे polio vaccine हो, कोई भी वैक्सीन हो, उसका विरोध करने लगे। तो ये एक बहुत बड़ा कारण था। 2020 में इनफैक्ट मैं आपको बताऊं, जब कोविड चल रहा था तो पोलियो जैसे वैक्सीन के ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं किया गया, जिसकी वजह से पोलियो के केसेस 3 गुना बढ़ गए पिछले साल के मुकाबले। 1081 वैक्सीन डेराइव्ड पोलियो केसेस सामने आए थे। 2022 में अभी प्रेजेंट में आप देखोगे तो ऑलरेडी 177 केसेस हो चुके हैं। आ, लेकिन आप कह सकते हो कि अब वापस से जो वैक्सीन कैंपेन है वो ट्रैक पर आ चुका है। लेकिन जो वेस्ट वाटर जो अभी New York के अंदर उसमें से फाइंडिंग सामने आई हैं, उससे साफ पता चलता है कि अगर हम अपने, हमें अपने बच्चों को प्रोटेक्ट करना है तो वैक्सीन लगाना सबसे ज़्यादा जरूरी है। अब क्वेश्चन है यह है कि भारत क्या कर रहा है इन सब चीज़ों को लेकर। देखो भारत जो है ऑलरेडी काफ़ी अच्छा काम कर रहा है, हमारा मैनेजमेंट ले लीजिए, वैक्सीनेशन ले लीजिए, पोलियो को तो लेकर मैं कह सकता हूँ बहुत ही अच्छा काम हुआ है भारत के अंदर। डोर टू डोर जिस प्रकार से कैंपेन चलाए जाते हैं, माइक्रो लेवल पर इंटरवेंशन किया जाता है और सरकार और लोगों के साथ मिलकर कलेक्टिव एफर्ट की वजह से हम भारत से इरेडिकेट कर चुके हैं पोलियो। और इसके अलावा इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो जो एनवायरमेंटल सर्वेलेंस प्रोग्राम है वो भी भारत में चलाया जाता है। अभी पिछले साल बताया गया कि मुंबई का जो सीवेज सैंपल है वो लिया गया था। देखो सीवेज से सैंपल लेना सबसे ज़्यादा सही इसलिए होता है क्योंकि उसमें ह्यूमन एक्सक्रीटा, वेस्ट सब कुछ आता है, तो वहां से जो आप सैंपल लोगे तो उसमें आपको तुरंत पता चल जाएगा कि क्या पोलियो का स्ट्रेन है कि नहीं। पिछले साल मुंबई के अंदर जो सीवेज सैंपल लिया गया था उसमें पोलियो का स्ट्रेन पाया गया था, लेकिन इससे कोई बीमार नहीं हुआ। ठीक है, इस तरह के स्ट्रेन डायरेक्टली देखने को मिलते हैं कई बार, लेकिन जरूरी यह है कि हम लगातार जो वैक्सीन है वो लेते रहें। तो भारत में तो इनएक्टिवेटेड वायरस वैक्सीन और जो oral polio vaccine है दोनों इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन जैसा मैंने बताया oral polio vaccine ज़्यादा इफेक्टिव है, लेकिन इसकी वजह से वैक्सीन डिराइव्ड जो पोलियो है, वायरस है, वो भी आपका फैल सकता है। भारत के अंदर ऑलरेडी जो हेल्थ ऑफिशियल्स हैं वो 165 मिलियन चिल्ड्रन को अभी भी ट्रैक कर रहे हैं, ताकि यहाँ पर हमारा जो क्वालिटी है इम्यूनाइजेशन का उसको हम देख सकें। और यही है पूरा वीडियो दोस्तों। तो यहाँ पर भारत के लिए चीज़ यही है कि हम जो चीज़ें करते आ रहे हैं उसको करते रहें, उसमें ढिलाई ना बरतें कि भारत में अब खत्म हो गया है तो अब कुछ नहीं हो सकता, कभी भी ये रीमर्ज हो सकता है। तो ये हमें ध्यान में रखना है, कोशिश यही करना है कि सभी को टाइम टू टाइम वैक्सीन लगता रहे। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों। आप देखते हैं लंदन New York में, आई डोंट थिंक इतना कोई खतरनाक कोई ऐसी वाली चीज़ है, बट स्टिल ये पूरा खबर थी। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम पोलियो वायरस की बात कर रहे हैं, क्या आप बता सकते हो कि पोलियो वायरस हमारे बॉडी के कौन से रीजन में, कौन से पार्ट में जाकर मल्टीप्लाई होता है? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की तैयारी आप काफ़ी आसानी से कर सकते हैं by using this code Ankit live. आपको सिर्फ 19,000 में ये पूरा कोर्स मिल जाएगा। हरी अप, क्योंकि लिमिटेड सीट्स होती हैं और जो क्लासेज हैं वो आपका 22 अगस्त से स्टार्ट हो रहा है हर रोज सुबह 8 बजे। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।